हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, यदि आप एमपी बोर्ड से हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अदर स्टेट वाले हो सकते हैं भैया इस वीडियो को ना देखें तो भी चल जाएगा, लेकिन एमपी बोर्ड के बच्चों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। सभी बच्चों के मन में चलता है कि सर इस साल का ब्लूप्रिंट जो है ना वो कैसा हो गया, हम कैसे पढ़ाई करें, क्या करें, हमारे मन में कुछ समझ में नहीं आ रहा सर, अब स्थिति कैसी है, मैक्सिमम कमेंट आ रहे हैं, अब हम किस प्रकार से पढ़ाई करें। और हां बच्चों, मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूं, यदि आप 85% का टारगेट रखें, 90% का टारगेट रखें और आप अच्छे तरीके से पढ़ाई नहीं करेंगे, एक सही रास्ते से चलकर पढ़ाई नहीं करेंगे, एक मतलब आपका डायरेक्शन सही नहीं रहेगा, तो फिर आप डेफिनेट ये समझिए कि यदि आप 75 लाना चाहते तो आप 50 में आ जाएंगे, 85 लाना चाहते तो 70 में आ जाएंगे, 95 चाहते तो आप 80 पे रुक जाएंगे। ये कारण है, इसके पीछे का कारण है ब्लूप्रिंट। अक्सर एमपी बोर्ड में बच्चे परसेंटेज बनाने के लिए बहुत ज्यादा माहिर रहते हैं, और परसेंटेज कैसे, ब्लूप्रिंट के हिसाब से। बोले हाँ भाई इस चैप्टर से 5 अंक का आना है तो हमको 5 अंक वाले क्वेश्चन पढ़ने बस, इस चैप्टर से 4 अंक का आना है, 4 अंक वाले प्रश्न पढ़ना है बस। लेकिन इस साल का ब्लूप्रिंट एमपी बोर्ड में ऐसा कुछ भी नहीं कहा, बोले भैया अब हम सीबीएसई पैटर्न पर एग्जाम लेंगे बस, खत्म कहानी। और हम आपको बताएंगे ही नहीं कि 2 अंक का प्रश्न कहां से पूछा जाएगा, 3 अंक का प्रश्न कहां से पूछा जाएगा, 4 अंक का प्रश्न कहां पूछा जाएगा। ब्लूप्रिंट में कुछ भी नहीं दिया। हो सकता है बाद में आए, लेकिन आप लोगों को भी थोड़ा सा भ्रमित किया जा रहा है, क्योंकि एमपी बोर्ड में मैं आपसे, मैं आपसे बता दूं बच्चों कि आज से पहले मैंने 7 साल पढ़ाया, ये 8वां साल है। ऑनलाइन में यूट्यूब पे 4 साल से पढ़ाते हो गया मेरे को, और जब भी एग्जाम आता है तो ऑनलाइन में जानते हो क्या मिलता है, सर मुझे केवल और केवल ऐसा पेपर दे दीजिए कि एक रात में पढ़कर मैं टॉप कर दूं। यार मूर्ख हो क्या कि तुम्हें टॉप करा दूं मैं? साले मेरे पास ऐसे कमेंट आते हैं कि साले उनको गाली दे करके सीधे मतलब ब्लॉक करना पड़ता है व्हाट्सएप में, ऐसे बहुत आते हैं। और जिनका काम ना करो, बोले सर आप तो टीचर हो, क्यों नहीं दे सकते हो, आपके पास पहुंच होगी सर, आप इतने साल से पढ़ा रहे हो, आपके पास पेपर होगा। ये बहुत बड़ी गलती करते हो। आज 3 साल से लगातार, जब से पेंडेमिक कंडीशन आया ना तब से ये कंडीशन चल रहा है। और आज भी मानसिकता में यदि आप लोग 12th में हो तो आपको खुद पता होगा, 10th का एग्जाम दे रहे होगे तो आप लोग खुद पेपर के सर, हाँ भैया बोर्ड एग्जाम का पेपर कौन आएगा, 10 पेपर पढ़ के गए होगे और आपका परसेंट 90 सोच रहे होगे ना, कभी 90 नहीं आया होगा। मैं गारंटेड कहता हूं आप 85 80 पे अटक गए होंगे। क्यों? क्योंकि आप लोग पेपर के चक्के में रह गए। और अब, अब पेपर देखना बच्चों, थोड़ा सा पैटर्न बदला गया है कि यदि बच्चा अच्छे से नहीं पढ़ेगा ना सीधा लुढ़क जाएगा। ठीक है, आपको अब वन लाइन फैक्ट के क्वेश्चन दिए जाएंगे। लो भैया 7 क्वेश्चन, इसमें कोई ऑप्शन नहीं। रिक्त स्थान, लो भैया 7 क्वेश्चन। सत्य असत्य बताओ कितना तुक्का मारोगे? 4 ऑप्शन में तुक्का मार सकते हो ना, बाकी तो नहीं मार सकते हो।
अब जो होता था, जैसे किसी चैप्टर से आप लोगों को पांच क्वेश्चन दिया जाता था कि इस चैप्टर से मात्र पांच क्वेश्चन पढ़ लो, इसमें से पांच अंक पक्का आएगा। अब पांच अंक का प्रश्न ही नहीं आ रहा, अब दो दो अंक के ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। कहने का मतलब जो बच्चा हर टॉपिक को नहीं पढ़ रहा है वो रोएगा, ये मैं लिख के देता हूं। अब जिसको पढ़ना ही नहीं है, जिसको पास होने की बात है, तो वो तो मात्र एक महीने पढ़ाई करे वो पास हो जाएगा। लेकिन जो अच्छा टारगेट में रख रहा है, अपने माँ बाप के सपनों को ऊंचा करने के लिए अच्छा काम कर रहा है, कुछ चीजें जीवन में पाने के लिए पढ़ाई कर रहा है, यदि वो बेहतर नहीं पढ़ना चाहता, केवल सोचता है मोस्ट क्वेश्चन पढ़ करके हम 90 परसेंट ले आए, तो ये इंपॉसिबल है और आपका कभी नहीं आएगा। ये मेरा वादा है, आप लिख कर ले लीजिए, क्योंकि इस साल का पूरा पैटर्न ही अलग है। अभी तो मान लीजिए ये कहा गया है कि भाई बोर्ड एग्जाम होगा, एक ही एग्जाम होगा। कुछ साल बाद ना एमपी बोर्ड में भी ऐसा लागू कर दिया जाएगा कि हम सीधे एक बार हाफ ईयरली, जैसे आपका सीबीएसई पैटर्न होता है, मतलब आपका पहले जो आपका मिडिल जो अर्धवार्षिक या हाफ ईयरली जो होता है उसमें, और एक बार वार्षिक, दोनों का हम मतलब कंबाइन करके रिजल्ट देंगे, तो फिर आपको और दिक्कत हो जाएगी। अभी मैं एनालिसिस किया आज, मतलब बैठकर भी भाई साहब, और इसके पहले भी मैंने कई बार एनालिसिस किया था कि वास्तविक रूप से यार हमारे एमपी बोर्ड के ही बच्चे इतना कम क्यों पढ़ते हैं, इतना कम क्यों पढ़ते हैं, इतना क्यों नकल के पीछे चलते हैं, सबसे ज्यादा पेपर वायरल यही क्यों होता है। और ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, कई पेपर वायरल हो जाते हैं, ये बात सत्य है। हाँ, सरकार बात कहकर टाल देती है कि कोई सबूत क्या है, ये सब फेक पेपर है। इस वर्ष जो 2023 में पेपर हुआ था, टेंथ के कई पेपर वायरल हुए, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। उन बच्चों की वाकई में लाश हो रही है जो पढ़ाई करते हैं, जो बेहतर रूप से 95 ला रहे हैं, लेकिन जो नकल करने वाला है थोड़ा सा 95 पॉइंट मिला दिया, दिक्कत होती है। लेकिन सत्य की जीत है, कोई बात नहीं है, आगामी समय में उस पर कड़ी प्रतिबंध रखी जाएगी। लेकिन मैं एमपी बोर्ड के बच्चों से भी विनम्र निवेदन करता हूं, आग्रह करता हूं, अनुरोध करता हूं कि इस साल का 2024 का जो है कुछ सब कुछ अलग ही पैटर्न है। यदि आप फोकस नहीं करोगे अभी से पढ़ाई में, आपके पास तीन चार पांच महीने बचे हैं। पढ़ने वालों के लिए तीन महीने काफी होता है। अच्छे से पढ़ाई करने वाला बच्चा तीन महीने में बहुत कुछ हासिल कर सकता है। ना पढ़ने वालों के लिए सात महीना गुजर गया, कोई दिक्कत नहीं है, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। जब ये पेपर आएगा, बोले हाँ आज से पेपर होने वाला है, चलो कोई बात नहीं है, देख लेंगे, तो वो तो सिर्फ पूरा हो जाते हैं, रुक जाना नहीं में फॉर्म भरते हैं, उनकी बात ही अलग है। लेकिन जो पढ़ना चाहता है, जो कुछ करना चाहता है जिंदगी में, जो सरकार की योजनाओं का लाभ लेना चाहता है, इस साल तो और बहुत सारी योजनाएं चल रहे हैं, बहनों के लिए और ज्यादा योजनाएं चल रहे हैं, जो अच्छे अंक से पास हो रहे हैं तो 500 प्रति महीना लो, ठीक है, पच्चीस हजार तो वही है, टॉप करने पर स्कूटी है ही है। तो जो अच्छे रिजल्ट रहे तो गवर्नमेंट का भी आपको थोड़ा कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलता है बच्चों। तो प्लीज मेरा कुल मिला के ये सब चीज भाषण देने का मतलब ये है कि इस साल का जो सिलेबस बदला, एनसीईआरटी ने जो हटाया उसे आपको पढ़ना नहीं है। दूसरी चीज, ब्लूप्रिंट पे कोई मतलब नहीं रखो अभी फिलहाल। अभी आप नवंबर तक पूरे टॉपिक को पढ़ो, हर एक ऑब्जेक्टिव को पढ़ो, वन लाइन फैक्ट पढ़ो, बड़े क्वेश्चन आंसर भी पढ़ो। हाँ, पांच अंक वाले कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बिल्कुल नहीं पढ़ना है। अब सर कहते हैं कि सर मोस्ट क्वेश्चन नहीं दे रहे हैं आप, सर मोस्ट, हालांकि मैं देता हूं, लेकिन मैं पहले ही बता देता हूं, डिस्क्लेमर बोल देता हूं कि बच्चों गारंटी नहीं है कि इसी में से सारे क्वेश्चन आए। क्यों क्यों क्यों? इसके पीछे रीजन है कि मोस्ट क्वेश्चन तीन अंक और चार अंक और पांच अंक के आप बता सकते हो। दो अंक के प्रश्न कहां से बन जाएंगे? ऐसे में पच्चीस क्वेश्चन एक चैप्टर से बनते हैं और ऐसे में पच्चीस क्वेश्चन दे दूं तो मोस्ट क्वेश्चन कहलाएगा ही नहीं। भैया जो आप यदि नाइन्टी परसेंट का मन में रखे हैं कि नाइन्टी परसेंट आना चाहिए, मैं सोच के रखा हूं मेरा नाइन्टी परसेंट नहीं तो एट्टी फाइव फिर भी आना चाहिए, तो उतना एट्टी फाइव परसेंट नॉलेज होना चाहिए ना आपके पास। यदि ऐसा नहीं कर रहे हैं तो फिर आपके परसेंटेज नहीं आएंगे। और हर साल के भांति यदि आप सोच रहे हो कि ऐसे ही जो भी होगा वो चलेगा, तो वो चीज आप छोड़ देना बच्चों, क्योंकि दो हज़ार चौबीस आपका कुछ स्पेशल होने वाला है। आप यदि ट्वेल्थ में तो टेंथ से गुजर के आए हैं, तो ये सोचेंगे कि टेंथ में जिस प्रकार से पेपर वायरल होगा इस साल भी होगा, तो ये भूल चूक होगी आपकी। बेहतर रूप से मैं आपसे विनती इसीलिए करता हूं, हर वीडियो में करता हूं कि बच्चों अपने आप को बनाने के लिए, अपने आप को आगे ले जाने के लिए, अपने माँ बाप के बारे में ना सोचो तो भी चलेगा, गुरु के बारे में ना सोचो तो भी चलेगा, लेकिन अपने आप को थोड़ा सा आगे ले जाने के लिए मेहनत करना सीखें। दिन के कम से कम आठ से नौ घंटा फिर भी पढ़ें, दिन के कम से कम आठ से नौ घंटा फिर भी पढ़ें, हर सब्जेक्ट को फोकस करें और बेहतर रूप से नोट्स बनाकर पढ़ें, टाइम का सदुपयोग करें, सोशल मीडिया से थोड़ा दूर रहें, तभी आप कुछ कर पाएंगे। नहीं तो आप सोचेंगे कि हर चीज एक साथ हो जाए। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही रहता है, क्या लाइफ हमें दोबारा ऐसा मिल पाएगा? इंटरटेनमेंट करने का तो यही लाइफ है, और वास्तविक रूप से यही लाइफ इंटरटेनमेंट करते हो और जिंदगी भर यही इंटरटेनमेंट आपका चलेगा और आप किसी भी लायक नहीं रह जाएंगे। वो तो तब पता चलता है जब आप उस स्थिति से निकल जाते हैं। उस स्थिति से जब आप निकल जाते हैं तब पता चलता है कि वास्तविक रूप से यार कुछ हमने कल किया होता तो आज हम कुछ अच्छे जगह होते। और ऐसे मेरे कई सारे दोस्त हैं जो ना तो गवर्नमेंट में कोई जॉब पा रहे हैं, ना तो प्राइवेट सेक्टर में कर रहे हैं, घूम रहे इधर से उधर, और उनके मन में वास्तविक रूप से पछतावा है कि उस समय का स्थिति अलग था जब हमको पढ़ने का कहा जा रहा था और फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई था, कोई टेंशन नहीं था, तो उस टाइम पे हम थोड़ा बहुत घुमक्कड़ का काम किया और आज पछता रहे हैं। इसलिए बच्चों आप लोगों से विनती है कि आप लोग पढ़ना शुरू कर दें। दो हज़ार चौबीस के यदि टारगेट में बच्चों तो बेहतर रूप से पढ़ें, हर टॉपिक्स को पढ़ें। जो भी डाउट हो हमारे यूट्यूब वीडियो देखिए, आपको सारे टॉपिक्स पर वीडियो मिल जाएंगे। ऑनलाइन फैक्ट के भी वीडियोस दे रहा हूं, पुराने वीडियोज भी है, नए वीडियोज भी है बच्चों। आपको प्रॉपर रूप से नोट्स भी प्रोवाइड कर रहा हूं, जितना मैं कोशिश कर रहा हूं जितना अच्छे से अच्छा कर सकूं उतना अच्छे से नोट्स भी तैयार कर रहा हूं। और मैं आगामी समय में बहुत सारे वीडियो जाएंगे, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें। बस आप लोगों का प्यार और सपोर्ट बना रहे, हम आपके साथ हैं और आप अपनी तैयारी करने के लिए हमारा साथ बनाए रखें। डेफिनेट रूप से ट्वेल्थ में आप अच्छे रिजल्ट लाएंगे। बस बच्चों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। बस मैं इतना जो आपको कुछ समझाया उसमें से यदि आप दस परसेंट भी सोच समझ गए होंगे तो मैं गारंटेड कहता हूं कि आप बेहतर रूप से पढ़ाई करेंगे। ओके बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम।